तो जैसा कि गाइज़ आपको पता है कि मेलबर्न रेनेगेड्स और सिडनी सिक्सर्स के बीच में 21वां मुकाबला खेले जाने वाला है और अगर आप भी dream 11 के ऊपर टीम बना रहे हो तो ऐसे खिलाड़ी को सी और वीसी बिल्कुल भी मत बनाना, क्योंकि ऐसे खिलाड़ी आपको बिल्कुल भी नहीं जिताने वाला है। अब ऐसे कौन से खिलाड़ी होने वाले हैं इस वाली वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। अब काफ़ी सारे लोग क्या करेंगे कि खिलाड़ी के परसेंटेज लेवल देखने के बाद उनको टीम के अंदर ऐड करने वाले हैं, ठीक है? लेकिन आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। अब यहाँ पे क्या होता है कि जिस भी खिलाड़ी के परसेंटेज लेवल काफ़ी ज़्यादा हाई होते हैं, अब इसका मतलब यह है कि काफ़ी सारे लोगों ने इनको ऑलरेडी अपनी टीम के अंदर ले रखा है, ठीक है? अब यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको अपनी पेन और कॉपी लेके दो लिस्ट बनानी है। दोनों लिस्ट के अंदर आपको क्या नोट करना है, तो सबसे पहले तो आपको ये नोट करना है कि जिस भी खिलाड़ी के ज़्यादा सिलेक्शन परसेंटेज है उनको नोट करना है। इसके बाद यहाँ पे बैटिंग वाले सेक्शन से आओगे तो यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पे भी आपको फिंच को नोट कर लेना है, क्योंकि इनके भी सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा है। अब इनको नोट क्यों करना है मैं आपको वीडियो के आगे समझाने वाला हूं एकदम करेक्ट तरीके से। वहां से आपको सीवीसी बनाने का आइडिया काफी तगड़ा मिलने वाला है। है और जितने भी हाई परसेंटेज सिलेक्शन है उनको सबको नोट डाउन करना है, ठीक है? चाहे वो रेन के खिलाड़ी हो या फिर सिक्सर के खिलाड़ी हो, आपको केवल नोट करना है, ठीक है? सिलेक्शन परसेंट जिसके हाई है उनको नोट करना है। तो यहाँ पे क्या करना है, इनको फिंच को नोट करना है और मरेश को नोट करना है और जैसे ही नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको विंस को नोट करना है, ठीक है? और नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर जैसे देख लेना आपको, यहाँ पर आपको किसी को भी नोट नहीं करना है। ऑलराउंडर पर आना है, ऑलराउंडर के अंदर अबोट को नोट करना है, केयर को नोट करना है। इसके बाद जैसे ही नीचे आओगे तो यहाँ पर आप विल सुदरलैंड को भी नोट करना है, ठीक है? अब मैं इसको नोट करने के लिए क्यों बोल रहा हूं, वीडियो का आगे पता चल ही जाएगा। बॉलिंग वाले सेक्शन में आओगे तो यहाँ पे इनको नोट करना है, इनको नोट करना, और यहाँ पर और नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको इनको नोट करना है, जे बर्ड्स को, ठीक है? ये जो खिलाड़ी है जितने भी आप नोट करोगे ये सारे के सारे खिलाड़ी आपको एक आइडिया देने वाले हैं, ठीक है? अब जिस भी खिलाड़ी के सिलेक्शन परसेंटेज हाई है, चाहे वो विकेट कीपर से हो, चाहे वो बैटिंग से हो, चाहे वो ऑलराउंडर से हो, चाहे वो बॉलिंग से हो, आपको नोट करना है, ठीक है? अब जितने भी खिलाड़ी हाई परसेंटेज सिलेक्शन के थे उन सभी को आपने नोट कर लिया, ठीक है? अब आपको टीम कैसे बनानी है, अब यहाँ पे सभी सेक्शन से आपको क्या करना है, सबसे पहले लो परसेंटेज खिलाड़ी को अपनी टीम के अंदर सिलेक्ट करना है, जैसे कि इनको सिलेक्ट कर लेना है, इनको सिलेक्ट कर लेना है। इनको सिलेक्ट करने के बाद अब आपको क्या करना है, आपने जो डायरी बनाई है उस डायरी में से आपको यह देखना है कि मैं अपनी टीम के अंदर कितने खिलाड़ी ऐसे लूंगा जिसके सिलेक्शन परसेंटेज काफी ज्यादा होंगे। कहने का मतलब यह है कि एक टीम के अंदर अपन 11 खिलाड़ी रख सकते हैं, ठीक है? अब उन 11 खिलाड़ी में से आपको क्या करना है, 6 खिलाड़ी तो आपको लेना है लो परसेंटेज वाले और 5 खिलाड़ी आपको लेना है हाई परसेंटेज वाले, ठीक है? तो अगर आप ऐसा करोगे तो आपकी जो टीम है वो ग्रैंड लीग जीतना पक्का हो जाएगा। और अब आपको यह तो पता ही है कि जो भी बंदा ग्रैंड लीग जीतता है वो लो परसेंटेज और हाई परसेंटेज खिलाड़ी का कॉम्बो बनाता है। तो आपको यहाँ पे एक आइडिया मिल जाएगा कि मेरे पास मेरी टीम के अंदर कितने ऐसे खिलाड़ी है जिनके सिलेक्शन परसेंटेज ज़्यादा है और कितने ऐसे खिलाड़ी है जिसके सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम है। तो इस चीज़ का पता लगाने के लिए आपको क्या करना है, डायरी के अंदर लिखना है जितने भी हाई परसेंटेज सिलेक्शन वाले खिलाड़ी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ऐसा कर लेना है। अब यहाँ पे लगभग आप तीन टीम बनाते हो तो आपको एक टीम के अंदर अच्छा कॉम्बिनेशन बैठता हुआ नजर आ जाएगा और आपकी तीन टीमों में से एक टीम जो है वो ग्रैंड लीग भी विन कर सकती है। जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूं, अगर इस तरीके से आप टीम बनाते हो तो ठीक है। अब यहाँ पे मैंने बता दिया है कि टीम कैसे क्या बनानी है। अब मैं यहाँ पे आपको डायरेक्ट खिलाड़ी लेके बता देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे विकेट कीपर में से अपन यहाँ पे दोनों खिलाड़ी को लेने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अपना लो परसेंटेज, यहाँ पे अपना हाई परसेंटेज। तीन खिलाड़ी आपको क्या करना है, बैटिंग वाले सेक्शन से लेना है। अब मैंने यहाँ पे ले लिया है लो परसेंटेज खिलाड़ी, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एक ऐसा खिलाड़ी लेने वाला हूं जिसके सिलेक्शन परसेंटेज हाई हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लेने वाला है इन दोनों में से एक को लेना है, ठीक है, या तो इनको लो या इनको लो। तो यहाँ पे मैं फिंच को लेने वाला हूँ, ठीक है, क्योंकि फिंच भी अपनी पारी अच्छी खेलता है तो मैं इनको लेने वाला हूँ। ऑलराउंडर वाले सेक्शन में आऊंगा। अब यहाँ पे मेरे को क्या करना है, यहाँ पे भी मेरे को ये चीज नोटिस करना है कि मैं कितने खिलाड़ी लो परसेंटेज ले रहा हूँ, कितने हाई परसेंटेज लेने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे भी क्या करना है, आपको लो परसेंटेज खिलाड़ी लेने हैं और हाई परसेंटेज खिलाड़ी दोनों लेने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हाई परसेंटेज के अंदर यहाँ पे देखा जाए तो ये दो खिलाड़ी है और ये जो एक खिलाड़ी है ये हाई भी नहीं है और लो भी नहीं है, मीडियम साइज के अंदर है, तो आप इनको ले सकते हो आपकी टीम के अंदर, ठीक है। अब इनमें से आपको सी और वीसी किन को बनाना है वो भी आपको वीडियो के आगे पता चल जाएगा। और सी वीसी आपको बिल्कुल एट्रैक्टिव तरीके से और बिल्कुल अलग तरीके से बनाना है और आपकी जो टीम है वो भी एक यूनिक टीम होनी चाहिए, क्योंकि यूनिक टीम जो होती है वही हमेशा विन करती है। तो आपको भी क्या करना है, यूनिक टीम बनानी है। तो यूनिक टीम के लिए जिस तरीके से मैंने आपको बताया था कि आपको नोटिस कर लेना है जितने भी हाई परसेंटेज सिलेक्शन वाले खिलाड़ी, इस तरीके से अगर आप करोगे तो आपकी जो टीम है वो एक यूनिक टीम निकल जाएगी। तो यहाँ पे मैं विल सदरलैंड को ले रहा हूं। अब यहाँ पे मैं ऊपर आऊंगा तो यहाँ पे मैं अबोट को लूंगा या फिर एच केयर को ले सकता हूं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस वाली टीम के अंदर एच केयर को लेने वाला हूं। अब यहाँ पे एच केयर को मैंने यहाँ पे ले लिया है। अब मैं यहाँ पे लूंगा बॉलिंग करने वाले सेक्शन से चार खिलाड़ी, दो खिलाड़ी मेरे यहाँ से हो गए। अब मैं क्या करूंगा, बॉलिंग वाले सेक्शन से मैं यहाँ पे चार खिलाड़ी लेने वाला हूं। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, तेज गेंदबाज आपको लो परसेंटेज लेने हैं, ठीक है। जो भी प्रेशर होता है तेज गेंदबाज, वो क्या करना है, आपको तीन खिलाड़ी लेने हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे मूडी को लेने वाले हैं क्योंकि इनका लो परसेंटेज है तो ये अच्छा हमारे लिए होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे हम मूडी को लेंगे, ऊपर आएंगे तो यहाँ पे हम पहले तेज गेंदबाज को यहाँ पे लेंगे, ठीक है। फिर मैं यहाँ पे लेने वाला हूँ जे बर्ड्स को, ठीक है। यहाँ पे मैं जे बर्ड्स को लूंगा। फिर इसके बाद मैं ऊपर से रिचार्डसन को लेने वाला हूँ। तो यहाँ पे मेरे रिचार्डसन भी आ गए हैं। तो यहाँ पे मेरे तीन खिलाड़ी कंप्लीट हो चुके हैं। अब मेरा एक खिलाड़ी यहाँ पे और लेना है, ठीक है। अब एक खिलाड़ी के अंदर मैं यहाँ पे होसिन को यहाँ पे ड्रॉप आउट करके चल रहा हूँ, ठीक है। आप चाहो तो ड्रॉप आउट कर सकते हो, आप चाहो तो ले भी सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन यहाँ पे मैं लेने वाला हूँ। अब यहाँ पे मैं क्या करूंगा, एक यहाँ पे स्पिनर लूंगा, ठीक है। अब स्पिनर मेरे लिए सबसे बेस्ट होने वाला है वो है यहाँ पे मुजीब। तो गाइस मैंने यहाँ पे मुजीब को ले लिया है और यहाँ पे मेरी जो टीम है ये कुछ इस तरीके से कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं नोटिस ये भी करूंगा कि मेरे पास कितने ऐसे खिलाड़ी है जिसके सिलेक्शन परसेंटेज हाई है, ठीक है। तो यहाँ पे ये देख सकते हो, ये जितने भी खिलाड़ी है इनके सिलेक्शन परसेंटेज काफी ज्यादा हाई है।
ऐसा आपको क्या करना है, लो परसेंटेज और हाई परसेंट दोनों को आपकी आपकी टीम के अंदर रखना है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे सी और वीसी के लिए आपको बता देता हूँ, ठीक है। अब गाइस सी और वीसी के लिए आपको क्या करना है, तो सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि पिछले मैच के अंदर सबसे अच्छा सीवीसी कौन सा था। अगर वो अच्छा सीवीसी है और पिछले मैच के अंदर अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया तो आपको क्या करना है, इस वाले मैच के अंदर उसको सीवीसी बनाना है, ठीक है, क्योंकि वो किसी वजह से उस वाले मैच के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाया था, लेकिन आने वाले मैच के अंदर काफी अच्छा परफॉर्म कर सकता है। तो यहाँ पे पर्टेशन को तो मैं क्या बनाऊंगा, सी, यानी कैप्टन मैं पर्टिशन को बनाने वाला हूं, और यहाँ पे बर्ड्स को मैं बनाऊंगा यहाँ पे वीसी, ठीक है, क्योंकि ये हमारा तेज गेंदबाज है और ये अच्छी खासी विकेट भी लेता है और बैटिंग आ जाती है तो बैटिंग भी कर लेता है। तो यहाँ पे मैं कुछ इस तरीके से डिफरेंट टाइप की एक टीम बनाऊंगा। तो गाइस मेरी जो टीम है ये कुछ इस तरीके से बन चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हो सी मैंने यहाँ पे पर्टिशन को बनाया है, जे बर्ड्स को यहाँ पे मैंने वीसी बनाया है। तो हमारी टीम कुछ इस तरीके से हो चुकी है। यहाँ पे मैंने लो परसेंटेज लिए है और हाई परसेंटेज भी लिए है, और यहाँ पे विकेट कीपर से टोटल यहाँ पे दो खिलाड़ी लिए हैं, बैटिंग वाले सेक्शन से यहाँ पे तीन खिलाड़ी लिए हैं और यहाँ पे ऑलराउंडर से दो खिलाड़ी लिए हैं, ठीक है, और बॉलिंग वाले सेक्शन से चार खिलाड़ी लिए हैं। तो गाइस मेरी जो टीम है ये कुछ इस तरीके से टीम है, और यहाँ पे आप भी चाहो तो कुछ इस तरीके का कॉम्बिनेशन बना सकते हो। मैंने आपको पूरा पूरा डिटेल से बता दिया है कि सीवीसी किन को बनाना है और किन को नहीं बनाना है, आपको प्लानिंग कैसे करनी है, टीम कैसे बनानी है। आपको एक डायरी के अंदर नोटिस भी कर लेना है कि आपकी टीम के अंदर कितने ऐसे खिलाड़ी ले रहे हो जिसकी सिलेक्शन परसेंटेज काफी ज्यादा हाई हो, सारा कुछ मैंने डिटेल से बता दिया है। तो गाइस कैसी लगी ये वीडियो मुझे comment करके जरूर बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही वीडियो आपको लगातार इस चैनल पर मिलती रहेगी। तो गाइस इस वाली वीडियो में बस इतना ही और मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।